bhashashikshan द्विभाषी अनुवाद के इस नए सत्र में आपका स्वागत है। आज की चर्चा हम करेंगे भारत और श्रीलंका के संबंधों के ऊपर। पिछले हफ्ते की एक खबर है, India last week became the first of Sri Lanka's creditors to officially back the crisis hit country's debt restructuring programme by sending financial assurance to the International Monetary Fund. इसका अनुवाद होगा, पिछले सप्ताह श्रीलंका के कर्जदाताओं में भारत पहला ऐसा कर्जदाता बना जिसने आधिकारिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को वित्तीय आश्वासन भेजकर उस संकटग्रस्त देश के ऋण पुनर्गठन कार्यक्रम को समर्थन दिया। The IMF has made its dollar two point nine billion package for Sri Lanka contingent on receiving financial assurance from the island nation's official creditor. द्वीप देश के आधिकारिक कर्जदाता से वित्तीय आश्वासन प्राप्ति के पश्चात अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने श्रीलंका के लिए 2.9 बिलियन डॉलर का आकस्मिक निधि बनाया है। China, Japan and India are Sri Lanka's three largest bilateral lenders. चीन, जापान और भारत श्रीलंका के तीन सबसे बड़े द्विपक्षीय देनदार हैं। Sri Lanka will now have to get similar assurance from China and Japan before it receives the crucial IMF aid. अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से यह महत्वपूर्ण सहायता पाने के लिए श्रीलंका को अब चीन और जापान से भी ऐसा ही आश्वासन प्राप्त करना होगा। India's external affair minister S Jaishankar, who visited Colombo on January 20, said India did not wait for other bilateral creditor but did what is right for Sri Lanka's economic recovery. Bharat के विदेश मंत्री एस जयशंकर जो दिनांक 20 जनवरी को कोलंबो गए थे, उन्होंने कहा कि भारत दूसरे देनदारों की प्रतीक्षा किए बिना ही श्रीलंका के हित में, में जो सही था वही किया है। यह हो गया शाब्दिक अनुवाद। अगर इसका भावानुवाद करेंगे या सही अनुवाद इसका होगा, दिनांक 20 जनवरी को कोलंबो दौरे के दौरान भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत ने बिना द्विपक्षीय देनदारों की प्रतीक्षा किए ही वही किया जो श्रीलंका के हित में है। The decision, Mister Jaishankar said, was a reassertion of India's belief in the principle of neighbourhood first and not leaving a partner to fend for themselves. Shri Jaishankar ने कहा कि यह निर्णय भारत के पड़ोसी पहले वाले सिद्धांत का प्रमाण है जिससे, जिसमें हम अपने सहयोगियों को कभी अकेला नहीं छोड़ते। अगला और आखिरी वाक्य है, last year India had extended nearly four billion dollar assistance to Sri Lanka by way of credits and rollovers. Credits and rollovers का बैंकिंग शब्दावली में अलग-अलग अनुवाद मिलेगा। इसका आसान अनुवाद होगा, पिछले वर्ष उधार और ऋण विलंबन की प्रक्रिया के माध्यम से भारत ने श्रीलंका को लगभग चार बिलियन डॉलर की सहायता दी थी।
आज के सत्र में बस इतना ही। अगले सत्र में पुनः कुछ नए समाचारों के साथ मिलेंगे। तब तक अगर अब तक आप हमारे मंच से जुड़े नहीं हैं, तत्काल जुड़ जाइए ताकि रोज़ सुबह आपको नई खबरें मिलती रहें।